हेलो स्टूडेंट, आइए पढ़ते हैं हिंदी व्याकरण वाक्य भेद। वाक्य भेद चैप्टर आपको कक्षा नौ और दस दोनों विषयों में, दोनों सिलेबस में उपस्थित है, यानी आपको मिलेगा। वाक्य भेद की परिभाषा नाइन्थ में भी है, टेंथ में भी है, यानी ये चैप्टर आपको नाइन्थ और टेंथ दोनों कक्षाओं के लिए पढ़ाया जा रहा है। आइए परिभाषा देखते हैं, वाक्य की परिभाषा क्या है। वाक्य की परिभाषा, सार्थक शब्दों का ऐसा समूह जिससे अभिष्ट आशय पूरी तरह स्पष्ट हो। अभिष्ट आशय यानी जो उस वाक्य की सार्थकता है वह पूरी तरह स्पष्ट हो रही है तो उसे वाक्य कहते हैं या वाक्य कहलाता है। वाक्य किसी भी भाषा की सबसे छोटी एवं सार्थक इकाई होती है। अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचाने के लिए हमें वाक्य की मदद लेनी पड़ती है। वाक्य से बोलने या लिखने वाले के आशय का बोध होता है। इस आधार पर कहा जा सकता है कि किसी कि किसी भी वाक्य में शब्दों का व्यवस्थित समूह होना चाहिए और उस समूह का पूरा पूरा अर्थ स्पष्ट होना चाहिए। वाक्य से बोलने या लिखने वाले के, यानी जो व्यक्ति बोल रहा है या कोई लिख करके अपनी बातों को व्यक्त करना चाह रहा है तो उसका आशय, उसका मतलब जो है वो वाक्य के द्वारा स्पष्ट हो। इसके लिए दो बातों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है कि शब्दों का व्यवस्थित समूह हो और उस समूह का पूरा अर्थ भी स्पष्ट हो। अब वाक्य के अनिवार्य तत्व क्या होते हैं? तत्व क्या होता है, तत्व किसे कहते हैं, इसे किस प्रकार से हम परिभाषित करेंगे, तो आइए देख लेते हैं। पहले वाक्य में आकांक्षा, योग्यता तथा क्रम का होना अनिवार्य है। वाक्य में एक पद को सुनने या जानने के बाद आगे के पदों को जानने की जो उत्सुकता पैदा होती है उसे आकांक्षा कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम कोई कहानी सुन रहे हैं या कोई किताब पढ़ रहे हैं, कोई उपन्यास पढ़ रहे हैं या किसी पे बातें चल, किसी टॉपिक पे बातें चल रही है तो अगर उसे हम बीच में आधा अधूरा छोड़ देते हैं तो उसके आगे की जानने की जो हमारी जिज्ञासाएँ होती हैं वही आकांक्षा कहलाती है। जैसे सुरेश खाता है, इस वाक्य में यदि यह प्रश्न किया जाए कि सुरेश क्या खाता है, उत्तर मिलेगा कि रोटी खाता है, तो रोटी इस वाक्य की आकांक्षा होगी। वाक्य में योग्यता से तात्पर्य पदों के अर्थबोधन की क्षमता की सामर्थ्य है। वाक्य में योग्यता यानी वाक्य की जो योग्यता होती है, योग्यता का तात्पर्य होता है कि उस वाक्य का अर्थ समझ में आए, उस वाक्य का अर्थ बोध समझ में आए, उसकी क्षमता समर्थ हो अपने बातों को रखने में। जब वाक्य का प्रत्येक पद अर्थ बोध की क्षमता रखता हो तो समझना चाहिए कि वाक्य में योग्यता विद्यमान है, यानी उस वाक्य के द्वारा व्यक्ति अपनी योग्यता, अपनी दक्षता, अपनी बातों को रखने में समर्थ है। जैसे चिड़िया पैर के सहारे उड़ती है। अब यहाँ पर दे दिया चिड़िया पैर के सहारे उड़ती है। जैसा कि हमको मालूम है कि चिड़िया तो उड़ती पैर के सहारे नहीं बल्कि पर के सहारे उड़ती है। तो इस वाक्य को हम पूर्ण वाक्य नहीं कहेंगे। आगे देखते हैं वाक्य के अंग को। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। कैसे? जिन अवयवों को मिलाकर वाक्य की रचना होती है उन्हें वाक्य के अंग यानी घटक कहते हैं। और वाक्य के अनिवार्य अंग कर्ता एवं क्रिया, इनके बिना वाक्य संभव नहीं है। कर्ता क्रिया यानी उद्देश्य और विधेय। जैसे मीरा नाचेगी, मोहन खाएगा। उपरोक्त वाक्य में एक कर्ता मीरा और मोहन तथा क्रिया नाचेगी और गाएगा। कर्ता और क्रिया पक्ष के अनुसार वाक्य के दो घटक होते हैं, अंग कह लें या घटक कह लें इसको। जैसे उद्देश्य हमारा हो गया है, यहाँ पर वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए उसे उद्देश्य कहते हैं और जो बात कही जाए उसे हम विधेय कहते हैं। जैसे मीरा उद्देश्य हो गया और नाचना विधेय हो गया, मोहन उद्देश्य हो गया और गाएगा विधेय हो गया। आ, आगे के उदाहरण के लिए देखते हैं हम, जैसे उदाहरण दिया हुआ है यहाँ पर, श्याम ने बाजार से फल लिए, बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं। अब श्याम ने उद्देश्य है, बाजार से फल लेना विधेय है, बच्चे उद्देश्य हो गए और पतंग उड़ा रहे हैं विधेय हो गया। इसी प्रकार वाक्य के दो अंग होते हैं, क्रिया और कर्ता, और इन्हें उसी के घटकों के अनुसार ही आगे के पदों को रखा जाता है। अब यहाँ पर वाक्य के अंग हो गए, अब हम वाक्य के भेद देखेंगे। वाक्य के भेद, वाक्य के दो भेद होते हैं, यानी इन्हें हम वाक्यों का वर्गीकरण हम दो दृष्टियों से कर सकते हैं, रचना के आधार पर और अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के आठ भेद होते हैं और रचना की दृष्टि से तीन भेद होते हैं। अर्थ की दृष्टि से वाक्य के आठ भेद होते हैं और रचना की दृष्टि से तीन भेद होते हैं। रचना की दृष्टि, वाक्य अर्थ की दृष्टि से देख लेते हैं पहले। विधानवाचक, निषेधवाचक, आज्ञावाचक, प्रश्नवाचक, विस्मया, विस्मयवाचक, संदेहवाचक, इच्छावाचक और संकेतवाचक। विधानवाचक वाक्य से तात्पर्य है कि जो कार्य विदित हो चुका है प्रकृति के द्वारा, जो कार्य स्थापित हो चुका है जिसे बदला नहीं जा सकता, ऐसे कार्य जो है विधानवाचक के अंतर्गत आते हैं। जैसे सूरज पूरब से उगता है, इसे बदला नहीं जा सकता। चिड़िया आकाश में उड़ती है। शिक्षा के द्वारा व्यक्ति का विकास होता है। ये था विधानवाचक वाक्य के उदाहरण। ऐसे वाक्यों को हम विधानवाचक वाक्य कहते हैं। निषेधवाचक यानी किसी भी कार्य को करने में असमर्थता जब बताई जाती है तो वो निषेधवाचक वाक्य होता है। आज्ञावाचक जिस वाक्य के द्वारा किसी को आज्ञा दी जाती हो। प्रश्नवाचक यानी जिसमें किसी से प्रश्न पूछने का कार्य होता हो। विस्मयवाचक जिसमें हर्ष, शोक, घृणा आदि के भावों को प्रकट करता हो। संदेहवाचक जिसमें किसी भी कार्य करने के संशय संदेह को प्रकट करता हो। इच्छावाचक जिसमें व्यक्ति व्यक्ति अपनी इच्छा को प्रकट करता हो। संकेतवाचक यानी संकेतों के द्वारा अपनी बातों को स्पष्ट करना। अब रचना की दृष्टि से तीन हो गए, सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य। आगे देख, आगे हम अर्थ की दृष्टि से जैसा कि हम अभी पढ़ रहे थे, जैसा कि मैंने बताया, विधानवाचक वाक्य बताया, जिस वाक्य में किसी क्रिया या किसी भी बात के होने का बोध हो उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे जिस वाक्य में किसी क्रिया या किसी भी बात के होने का बोध होता है उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे सरल वाक्य, वह खा चुका है। मिश्र वाक्य, मैंने कहा था कि वह जरूर खाएगा। संयुक्त वाक्य, मैं आया और वह चला गया। अर्थ की दृष्टि से है ये। इन वाक्यों में क्रिया के होने अथवा उसकी प्रक्रिया का बोध होता है, इस कारण ऐसे वाक्य विधानवाचक वाक्य कहलाते हैं। अन्य उदाहरण, कुत्ता भी, भी बहुत गरीब जानवर है, भागना व्यर्थ है, वह नेपाल से तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता था, उपभोग भोग ही सच्चा सुख है। प्रश्नवाचक, जिसमें प्रश्न पूछने का कार्य होता है। विस्मयादि सूचक, जिसमें हर्ष, शोक, घृणा आदि के भावों को व्यक्त किया जाता है। इसमें भी सरल, मिश्र और संयुक्त आते हैं। जैसे अरे वह गिर पड़ा, अरे मैं देख ही रहा था कि वह गिर पड़ा, अरे मैं देख रहा था और वह गिर पड़ा। इन वाक्यों में विस्मय के भाव का बोध हो रहा है, इस कारण से ऐसे वाक्यों को विस्मयवाचक वाक्य कहते हैं। अन्य उदाहरण, आह यह लो अपना ही घर आ गया। पिछले वर्ष से फैशन इस पिछले वर्ष के फैशन इस वर्ष शर्म की बात है। वृंदावन कभी कृष्ण की बांसुरी के जादू से खाली हुआ है क्या? ये आश्चर्य सूचक है। जिस वाक्य द्वारा किसी प्रकार का संदेह प्रकट हो उसे संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। इसे भी हम सरल, मिश्र, संयुक्त तीनों रूपों में देख सकते हैं। जैसे उसने पढ़ लिया होगा, मुझे लगता है वह उसने वह नहीं आएगा, शायद गाड़ी वह समय पर नहीं आ सकेगा। अब इसके हम अन्य उदाहरण देख लेते हैं। संदेह तथा संभावना का बोध होता है, इस कारण ऐसे वाक्य को संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे मुझे मारेगा तो मैं भी एक दो को गिरा दूँगा। शायद दो एक और सवार साथी हमारे साथ चल रहे थे। उसने यदि यही काम लेना था तो चार पाँच सौ से मिल जाएगी। संभव है लंबी यात्रा की थकान ने उसके शरीर को कमज़ोर कर दिया होगा। इच्छावाचक, जिस वाक्य में किसी इच्छा, आशा या शुभकामना का बोध होता है उसे इच्छा वाक्य कहते हैं। हम सरल, मिश्र और संयुक्त में इसे इस प्रकार समझ सकते हैं। तुम शायद तुम सफलता प्राप्त करो। आशा है कि तुम सफल रहो। आशा करता हूँ कि तुम सफल रहो और जीवन में आगे बढ़ो। आगे देख लेते हैं। संकेतवाचक। संकेतवाचक वाक्यों में जिस वाक्य का एक हिस्सा दूसरे हिस्से की संभावना पर निर्भर होता है, ऐसे को संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। इसे भी तीनों श्रेणियों में लिखा जा सकता है, सरल, मिश्र और संयुक्त में। यदि तुम पढ़ो तो सफल रहोगे, यदि तुम पढ़ोगे तो अवश्य सफल रहोगे, यदि तुम पढ़ोगे तो सफल रहोगे और परीक्षा में अच्छे अंक भी आएँगे। इन वाक्यों में दूसरे हिस्से की संभावना पर पहले हिस्से का अर्थ निर्भर करता है। इस कारण ऐसे वाक्यों संदेह संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। अन्य उदाहरण, जैसे दोहरी मार पड़ा होगा, जब मैं जोर देने लगा तो वह और सुस्त पड़ जाता। जैसे जैसे दिखावे की यह संस्कृति फैलेगी वैसे वैसे सामाजिक अशांति भी फैलेगी। आगे देख लेते हैं, इसमें विधानवाचक वाक्य से निषेधवाचक वाक्य में परिवर्तन। हमने यहाँ सरल मिश्र सब पढ़ लिया है। अब आगे देख लेते हैं कि इसमें हमको क्या करना है, कैसे कैसे एक ही वाक्य से हम इसको परिवर्तित करेंगे, क्योंकि वाक्य परिवर्तन करना जानना जरूरी है हमारे लिए। विधानवाचक वाक्य निषेध, विधान, निषेध अलग अलग करके, जैसे सीता गीता से बड़ी है, निषेध सीता गीता से बड़ी नहीं है। अपने देश के लिए प्रत्येक भारतीय जान दे सकते हैं, अपने देश के लिए कौन भारतीय जान नहीं दे सकता। नाना साहब का साहस भाव परिवर्तन अच्छा लगा, नाना साहब का साहस भाव परिवर्तन बुरा नहीं लगा। यानी कि न की दृष्टि से कार्य करने को ही हम निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों में विधानवाचक वाक्यों को निषेधवाचक वाक्य बनाने के लिए नहीं अव्यय जोड़ा जाता है, जो वाक्य की निषेधात्मकता को स्पष्ट करती है। अब महत्वपूर्ण तथ्य, पाठ्यक्रम में अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद लगे हैं, प्रश्न ही पूछे जाते हैं। इस प्रकार रचना की दृष्टि से वाक्य भेद विद्यार्थियों को समझने की दृष्टि से लिए अति आवश्यक माना जाता है। रचना की दृष्टि से रचना की दृष्टि से वाक्य के तीन भेद होते हैं। सरल को हम साधारण वाक्य भी कहते हैं। जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय होता है तथा एक ही समापिका क्रिया होती है, सरल या साधारण वाक्य कहलाते हैं। इसमें कोई भी आश्रित वाक्य नहीं होता। ऐसे मानसी, जैसे मानसी एक अच्छे कलाकार की तरह नाच रही थी। स्त्रियों को पढ़ाने से अनर्थ होता है। दवाई खाते ही मरीज सो गया। नेताजी भाषण देकर चले गए। बच्चे खेल रहे हैं। उपरोक्त सभी वाक्यों में रेखांकित पद मुख्य क्रिया को स्पष्ट कर रहे हैं तथा सात तथा यहाँ एक ही प्रधान वाक्य है। अतः ये सभी वाक्य सरल वाक्य हैं। एक से अधिक उपवाक्यों में स्थितियाँ, जैसे परस्पर स्वतंत्र उपवाक्य और परस्पर आश्रित उपवाक्य, यानी एक से अधिक मौजूद उपवाक्य एक दूसरे से स्वतंत्र हो तो उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। परस्पर आश्रित यानी एक से अधिक उपस्थित उपवाक्य एक दूसरे पर आश्रित हो, अर्थात उनमें से एक उपवाक्य प्रधान हो और दूसरा या अन्य उस पर आश्रित उपवाक्य हो तो उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। आगे देख लेते हैं मिश्र वाक्य क्या है। जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य होता है, एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य होते हैं, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे मैं जानता हूँ कि तुम्हारे अक्षर अच्छे नहीं बनते। यहाँ पर किस शब्द से जो इन दोनों को जोड़ा जा रहा है? मैंने उस व्यक्ति को कपड़े दिए जो बूढ़ा था। दुकानदार ने जो चाय मंगवाई वह ग्राहक के लिए थी। जैसे ही वर्षा हुई वैसे ही पक्षी चहचहाने लगे। जो परिश्रमी होते हैं वे सफलता प्राप्त करते हैं। उपरोक्त उदाहरणों में रेखांकित अंश मुख्य उपवाक्य को दर्शा रहे हैं, जबकि शेष भाग गौण या आश्रित उपवाक्य हैं। आश्रित उपवाक्यों को मुख्य उपवाक्य से क्रमशः की, जो, जिसका एवं जिसे द्वारा जोड़ा गया है। अतः ये सभी मिश्र वाक्य के उदाहरण हैं।
संयुक्त वाक्य की परिभाषा। जिस वाक्य में दो या दो से अधिक सरल या मिश्र वाक्य परस्पर किसी अव्यय या योजक शब्द जैसे और, या, तथा, एवं, परंतु, अथवा, इसलिए, अतः, फिर भी, किंतु, लेकिन, पर आदि से जुड़े हों, उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। संयुक्त वाक्य में प्रयुक्त वाक्य एक दूसरे पर आश्रित नहीं होते हैं। जैसे कृतिकार के स्वभाव और आत्मानुशासन का महत्व बहुत है। प्रिय बोलो पर असत्य नहीं। प्रीति आई थी परंतु रुपए नहीं दे गई। बिजली नहीं थी इसलिए अंधेरा था। उसने बहुत परिश्रम किया किंतु सफलता नहीं मिली। उपरोक्त सभी वाक्यों में रेखांकित पद योजक शब्द हैं, जो दो वाक्यों को मिलाने का कार्य कर रही हैं। अतः ये सभी वाक्य संयुक्त वाक्य के उदाहरण हैं। संयुक्त वाक्य के प्रकार क्या हैं? संयुक्त अर्थ की दृष्टि से संयुक्त वाक्यों को चार भागों में विभाजित किया जाता है। योजक, वियोजक संयुक्त वाक्य। जैसे जब संयुक्त वाक्य के उपवाक्य में जोड़े जाने का भाव हो तो उसे योजक संयुक्त वाक्य कहते हैं। यानी दो वाक्यों को जब जोड़ने का कार्य करता है जिन शब्दों द्वारा, तो उसे हम योजक कहते हैं। और ये ये योजक अव्यय शब्द क्या होते हैं? तथा, बल्कि, एवं व अपितु उल्लेखनीय होता है। और वियोजक में जब संयुक्त के दो उपवाक्यों के कथनों में विकल्प होता हो, विकल्प यानी ये अच्छा या ये अच्छा, तो दोनों में से एक को चुनना होता है तो उसे वियोजक संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे तुम आ रहे हो या मैं आऊँ, तुम जाओ चाहे मैं, ये हो गया वियोजक उपवाक्य। अब यहाँ से देख लेते हैं रचना की दृष्टि से वाक्य परिवर्तन किस प्रकार से किया जाता है, परिमाणवाचक क्या होता है। जैसा कि विरोध उसी में, उसी के अंतर्गत आता है।